Hi friends, welcome to my channel Threads and Needles आज मैं आपको क्रोशे का रोज फ्लावर बनाना सिखाऊंगी पहले एक स्लिप नॉट बनाईए उसके बाद 72 चेंस बनाईए 72 चेंस बनाकर 1, 2, 3 थर्ड चेंस में एक डबल क्रोशे बनाईए इसी तरह हर चेंस में एक डबल क्रोशे बनाईए फ्रेंड्स में आपको अपनी प्रीविएस वीडियो में डबल क्रोशे, हाफ डबल क्रोशे, एंड स्लिप स्टिच के लिए बता चुकी हूँ ये हमारी 72 चेंस में सामने 72 डबल क्रोशे बना लिया है हर चेंस में एक एक डबल क्रोशे बनाईए चेंस थ्री स्टार्टिंग में हम चेंड फाइव बनाएंगे टू चेंड छोड़कर थर्ड में एक स्लिप स्टिच बनाएगे चेंड त्री टू चेंड छोड़कर थर्ड में एक स्लिप स्टिच बनाएगे स्टार्डिंग में हमें फाइव चेंड बनानी है और उसके बाद त्री त्री चेंड बनाकर दो डबल क्रोशय स्किप करके थर्ड में स्लिप स्टिच बनाना है इसी तरह हम ये राउंड पूरा करेंगे 1, 2, 3, skip 2 chains and make a slip stitch हमने 72 chains के ऊपर 3, 3 chain बनाकर 2 chains skip किया है और 3rd chain में 1 simple stitch बनाई है 2 double crochet skip किया फिर 1 slip stitch बनाई है इस तरह हमने ये round complete किया chain 1 अब हम 1st space में 5 half double crochet बनाएंगे half double crochet बनाने के लिए thread को hook के उपर लीजिए space के बीच में से निकाल कर thread को फिर hook के उपर लीजिए और 3ों में से एक साथ निकाल दीजिए ये हमारा half double crochet है नेक्स चेंड में एक स्लीपी स्टीच और 5 ताइम्स हाफ दबल क्रोशिय नेक्स पेस में एक स्लीपी स्टीच फाइम्स 5 ताइम्स हाफ डबल क्रोशिय इस परकार हम स्टार्टिंग के 6 स्पेस में 1,2,3,4,5,6 ताइम्स 6 स्पेस में half double crochet बनाएंगे 6 स्पेस में स्पेस में हम डबल क्रोशिय बनाएंगे स्लीपी स्टीच और 5 ताइम्स डबल क्रोशिय इसमें हमने 1,2,3,4,5,6 ताइम्स डबल क्रोशिय बनाएंगे स्लीपी स्टीच और 5 ताइम्स डबल क्रोशिय बाकी सब स्पेस में हम triple डबल क्रोशिय बनाएंगे एक स्लीपी स्टीच अब हम थ्रेड को दो बार हुक के उपर लपेटेंगे पहले हमने हाफ डबल क्रोशिय बनाया फिर हमने डबल क्रोशिय अब ट्रिपल डबल क्रोशिय हुक के उपर थ्रेड को दो बार लपेटकर स्पेस के अंदर से हुक निकालेंगे पहले दो लूप से फिर थ्रेड को दो लूप से एंड अगें दो लूप से ये हमारा टिपल डबल क्रोश्या है एप दो टू टाइम्स थ्रेड को ऊपके उपर लेंगे पहले टू लूप से निकालिए फिर टू लूप से फिर टू लूप से यह भी फाइव टाइम्स करेंगे इसमें फ्रेंड सम् हाफ डबल क्रोशय बनाएंगे इन सब में हमने स्लिप स्टिच की है स्टार्टिंग में और एंड में और इसमें हाफ डबल क्रोशय हाफ डबल क्रोशय नेक्स्ट स्टेस में फिर से वही ट्रिपल डबल क्रोशय फाइव टाइम्स हाफ डबल क्रोशय ट्रिपल डबल क्रोशय त्रिपल डबल क्रोशय फाइव टाइम्स अब ये धागा कट कर दीजिए ये राउंड कम्पलीट हो गया है स्टार्टिंग के सिक्स स्पेस में हाफ डबल क्रोशय एड सेमन स्पेस में डबल क्रोशय और उसके बाद लास तक ट्रिपल डबल क्रोशय अब हम इस फ्लावर को सीलेंगे हमें निडल की ज़रत पड़ेगी सो गाइस हमारा बीटिफुल रोस फ्लावर तयार है आप चाहें तो इसे छोटा या बड़ा भी बना सकते हैं एक निडल लीजिए प्रया निय। ञे फिर निडल सनक्राइस कर दो कर दो कर दो आप चाहें तो इसे चोटा या बड़ा अपनी इक्षा के अनुसार कर सकते हैं I hope you like this. Please don't forget to like, share and subscribe my channel. Thank you for watching. Bye-bye.